Thank God कि मैंने किसी की जान नहीं ली है।
हाय गाइस, आपने मेरा लास्ट व्लॉग देखा होगा जिसमें मेरे ऊपर हो गया था कबूतरों का हमला। जी हाँ, शॉर्ट में आपको एक बार फिर से बता देते हैं। तो मैं बालकनी में खड़े होकर कपड़े धो रही थी और कबूतरों ने मुझे कपड़े धोने के लिए बहुत परेशान किया, मेरे पे इतना हमला किया। वो व्लॉग आपको दिख जाएगा मेरे चैनल पे, जाके ज़रूर देखिए। और मुझे लग गई थी भूख, तो मैं यहाँ अपने लिए खाना बना रही थी और आपने जो जो हैक्स मुझे बोले हैं प्याज काटते टाइम यूज़ करने के, वो मेरे किसी भी काम नहीं आते हैं। हमेशा मुझे प्याज काटते हुए बहुत आंसू आते हैं। वैसे एक बात तो पक्की है, जब हम अकेले रहना शुरू करते हैं ना तो लाइफ में बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। लिटरली अकेले रहना बहुत कुछ सिखा देता है यार। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ये वीडियो पार्ट टू है, इसलिए आपको इंट्रो नहीं दिखा इसमें। Hi guys, welcome back to my channel, this side Megha Abrol with you all once again. I hope you and your families are doing really really great. तो ये दिन की शुरुआत कुछ ऐसे होती है कि आज मेरा रोस्टर एकदम ब्लैंक था, कुछ भी ड्यूटी असाइन नहीं हुई थी और मैं बालकनी में गई और मैंने देखा कि बहुत अच्छी हवा चल रही है, तो मैं खड़े होके वहाँ पर हवा एंजॉय कर रही थी। और फिर मेरे दिमाग में आता है कि चलो अगर आज खाली दिन है तो इसको यूटिलाइज़ किया जाए और कपड़े धो लिए जाएँ। तो मैं कपड़े धो रही थी और कबूतरों ने मुझे परेशान किया और इस वजह से मुझे खाना खाते खाते शाम हो गई। बचपन में जब मम्मी बोलती थी ना कि कल मैं कपड़े धोऊंगी, और अगर छोटा सा कोई किचन का काम मुझे दे देती थी, जैसे सपोज़ चावल बना देना, मुझे ऐसा लगता था अरे ठीक है कपड़े ही धो रहे हैं, मशीन में ही कपड़े डालने हैं, इतना कौन सा बड़ा काम है, इतना सा चीज़ तो मैनेज हो ही जाती होगी। लेकिन आज जब मुझे खुद से करना पड़ रहा है तो पता चल रहा है, ऐसा लगता है एक पैर मशीन की तरफ है और एक पैर किचन की तरफ। और हद तो तब हो जाती है जब आपकी भूख की मर्यादा एकदम ख़त्म हो गई हो और आटा भी ना गूंदा हो। तो फ़िलहाल मैंने सब्ज़ी यहाँ पे बनाई और जब फ्रिज में देखा तो आटा था ही नहीं। जल्दी जल्दी आटा गूंदा। ये आपको सिर्फ फास्ट फॉरवर्ड में दिख रहा है कि सब काम जल्दी जल्दी हो रहे हैं, but to be very honest बहुत ज़्यादा टाइम लगा। और वो लोग जो सोचते हैं कि मैं सिर्फ चावल बनाती हूँ रोटी नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ, अच्छा आटा गूंद लेती हूँ मैं, देख लो अभी आप। मैंने बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं, इनफैक्ट मैं सब कमेंट्स पढ़ती हूँ, वो अलग बात है कि कभी-कभी रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ due to X Y Z reason, जिसमें लोगों ने लिखा होता है कि चावल बना के जल्दी-जल्दी ईजी वाला चीज़ चूज़ किया, हिम्मत है तो रोटी बनाओ। अरे भाई क्या करें, जब हम फ्लाइट से थक के आते हैं ना, लिटरली हिम्मत बहुत थक जाती है, बहुत एकदम ख़त्म हो जाते हैं। तो वो टाइम पे क्या रोटी और क्या चावल, बस हम लोगों को खाना मिल जाए वो ही बहुत बड़ी बात होती है। जो लोग फैमिली के साथ रहते हैं उनके लिए फिर भी इजी है, बट जो अकेले रहता है उसके लिए थोड़ा टफ है। और अकेले के लिए एक इंसान के लिए खाना बनाना और भी ज़्यादा टायरिंग है। वेल, मुझे अभी उतनी फ़्लाइट्स मिल नहीं रही हैं और मैंने कुछ प्लान किया है, let's see कि वो एग्जीक्यूट होता है या नहीं। यहाँ मेरा खाना ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, इसलिए लास्ट में मैं ऐड करती हूँ धनिया, because I just love coriander, I just love. और सब्ज़ी तो बन गई थी, लेकिन अभी चपाती बनाने में तो टाइम लगना था, इसलिए मैंने खा लिया बिस्किट। और लकीली चलो कुछ तो था खाने के लिए। वैसे रखती हूँ मैं ये स्टॉक हमेशा घर पे, कोई पता नहीं होता है कब आपको खाना ना मिले, तो आपको इन सब चीज़ों से ही पेट भरना पड़ेगा। और बिस्किट खा के मेरे अंदर कुछ ज़्यादा ही एनर्जी आ गई, तो मैंने चपाती की जगह अपने लिए बना लिया पराठा और वो खाया। और ये आपको क्लिप में दिख ही रहा होगा, एकदम गरम-गरम खाना, वो भी ठंड में अलग ही मज़ा होता है।
वैसे तो I am not a big fan of paratha, मेरे घर में सबको पराठा बहुत पसंद है एक्सेप्ट मी। खाना खाने के बाद मैं लग गई अपने किसी और काम में, जो आपको वीडियो के एंड में पता चल जाएगा कि वो क्या काम था। ये काम से फ्री होने के बाद मुझे था एक और काम, और वो था मेरा शूट। मुझे एक वीडियो शूट करके ब्रांड को भेजनी थी और today was the last day, तो मैंने जल्दी जल्दी से वीडियो बनाई और ब्रांड को भेजी। और उसके बाद मेरी तबीयत I don't know कैसे इतनी डाउन हो गई, इतना फेवरिश फील हो रहा था, तो मैंने जल्दी से मेडिसिन खाई डोलो। उसके बाद बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि मैं दोबारा किचन में जाऊँ, दोबारा चपाती या पराठा बनाऊँ, तो मैंने अपने लिए ऑर्डर कर लिया बर्गर किंग से बर्गर। और लाइफ में पहली बार मैंने किसी डिलीवरी वाले को फीडबैक मांगते देखा है, वो भी डिलीवरी के रिलेटेड नहीं, खाने के रिलेटेड। और वो मुझे बोलता है ऑर्डर देने के टाइम पे, मैम फीडबैक दे दो। मैंने बोला is it related to delivery और फूड? तो बोलता है फूड। तो मैंने बोला खाने से पहले? तो फिर वो हंसने लगा। मैंने बोला ठीक है आप मुझे खाने दो, उसके बाद मैं दे दूँगी पक्का। बट खाने के बाद लग रहा था कि वो ही टाइम पे फीडबैक दे देना चाहिए था, और वो भी एक्सट्रीमली पुअर।
अच्छा लग रहा है इससे अच्छा दस रुपये वाला वड़ा पाव होता है। गले में फंस रहा है मेरे।
मुझे लगता है प्लान ज़रूर एग्जीक्यूट हो जाएगा। नेक्स्ट व्लॉग में बने रहिए और देखना हुआ या नहीं। तब तक के लिए हंसते मुस्कुराते रहिए और अपना ख्याल रखिए। बाय।